नमस्कार, welcome to career education. Career education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग Practice Set 58 यानी कि अंठावन नंबर पर बात करेंगे, जिसमें Railway का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रहेगा। हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुने, Railway का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन रहेगा। दोस्तों इस चैनल पर टोटली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही कराया जाता है। आप कोई भी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो, उस एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इस चैनल पर कराया जाता है। तो अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का तैयारी करना है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर करके इस चैनल से जुड़िए और आप मेरे साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए बिना देरी किए हुए क्वेश्चन देख लेते हैं। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ऊर्जा का उपयोग करते हुए पायरुविक अम्ल का विघटन कहाँ होता है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि ऊर्जा का उपयोग करते हुए पायरुविक अम्ल का विघटन कहाँ पर होता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। कहाँ पर होता है दोस्तों? माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में सबस्ट्रेट के अपूर्ण विघटन को डैश कहा जाता है। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में सबस्ट्रेट के अपूर्ण विघटन को डैश कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? तो अनऑक्सीय श्वसन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अनऑक्सीय श्वसन कहा जाता है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर कह रहा है कि मानव श्वसन में क्या छोड़ा जाता है। मानव श्वसन में क्या छोड़ा जाता है दोस्तों? तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ा जाता है। मानव श्वसन में क्या छोड़ा जाता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ा जाता है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सी जीवन प्रक्रिया रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में बदलती है। कौन सी जीवन प्रक्रिया है जो रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में बदलती है? तो श्वसन बदलती है। कौन बदलती है दोस्तों? श्वसन बदलती है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर जाइए, वहाँ Career_Education सर्च कर करके उस ग्रुप में ऐड हो जाइए, वहाँ से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। या मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पाँच नंबर कह रहा है कि निःश्वसन डैश द्वारा होता है। निःश्वसन जो है वो डैश द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? तो फेफड़ों की अवस्फीति के द्वारा होता है। निःश्वसन जो है वो फेफड़ों की अवस्फीति के द्वारा होता है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख ले।
ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट छः नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि सांस लेने की प्रक्रिया में डैश शामिल हैं। सांस लेने की प्रक्रिया में क्या शामिल है दोस्तों? तो प्रश्वसन और निःश्वसन शामिल हैं। सांस लेने की प्रक्रिया में प्रश्वसन और निःश्वसन शामिल हैं। तो ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगती हैं। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि ऊर्जा उत्पादन के दौरान जब हमारी मांसपेशियों की कोशिकाओं में ऑक्सीजन की कमी होती है तो छः कार्बन अणु डैश कार्बन अणु में परिवर्तित हो जाता है। तो छः कार्बन अणु जो है वो तीन कार्बन अणु में परिवर्तित हो जाता है। छः कार्बन अणु जो है वो तीन कार्बन अणु में परिवर्तित हो जाता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि ऊर्जा उत्पादन के दौरान जब हमारी मांसपेशियों की कोशिकाओं में ऑक्सीजन की कमी होती है तो छः कार्बन अणु जो हैं वो डैश कार्बन अणु में परिवर्तित हो जाता है। तो छः कार्बन अणु जो है वो तीन कार्बन अणु में परिवर्तित हो जाता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि अंतःश्वसन के दौरान फेफड़े डैश के कारण हवा से भर जाते हैं। अंतःश्वसन के दौरान फेफड़े जो हैं वो डैश के कारण हवा से भर जाते हैं। तो फेफड़ों की अस्फीति के कारण हवा से भर जाते हैं। किसके कारण हवा से भर जाते हैं दोस्तों? तो फेफड़ों की अस्फीति के कारण हवा से भर जाते हैं। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट नौ नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जीवाणुओं में श्वसन स्थल हैं। जीवाणुओं में श्वसन स्थल हैं कहाँ पर हैं? तो मीसोसोम में है। जीवाणुओं में श्वसन स्थल हैं तो मीसोसोम में है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट दस नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पायरुवेट में विघटन कहाँ होता है? ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पायरुवेट में विघटन कहाँ होता है दोस्तों? तो कोशिका द्रव में होता है।
ऊर्जा उत्पादन के दौरान ग्लूकोज का पाइरुवेट में विघटन कहाँ होता है? तो कोशिका द्रव में होता है। ऑप्शन सी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ग्यारह नंबर कह रहा है कि हमारे फेफड़ों में डैश कोशिकाएं होती हैं। हमारे फेफड़ों में कितनी कोशिकाएं होती हैं? तो हमारे फेफड़ों में 300 मिलियन कोशिकाएं होती हैं। हमारे फेफड़ों में 300 मिलियन कोशिकाएं होती हैं। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से छोड़े गए श्वास में डैश शामिल होता है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि छोड़े गए श्वास में क्या शामिल होता है। तो छोड़े गए श्वास में नाइट्रोजन शामिल होता है। छोड़े गए श्वास में नाइट्रोजन शामिल होता है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर कह रहा है कि नाड़ी की धड़कन यानी कि पल्स बीट डैश से मापी जाती है। नाड़ी की धड़कन यानी कि पल्स बीट जो है वो डैश से मापी जाती है। किससे मापी जाती है? तो धमनी से मापी जाती है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। क्वेश्चन कह रहा है कि नाड़ी की धड़कन यानी कि पल्स बीट जो है वो डैश से मापी जाती है। किससे मापी जाती है? तो धमनी से मापी जाती है। ऑप्शन डी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि श्लेष्मा झिल्ली की सूजन को डैश कहा जाता है। श्लेष्मा झिल्ली की सूजन को डैश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो ब्रोंकाइटिस कहा जाता है। श्लेष्मा झिल्ली की सूजन को ब्रोंकाइटिस कहा जाता है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह नंबर कह रहा है कि मनुष्य का सामान्य रक्तचाप होता है। मनुष्य का सामान्य रक्तचाप होता है कितना होता है? तो 120/80 होता है। मनुष्य का सामान्य रक्तचाप होता है तो 120/80 होता है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर कह रहा है कि हीमोग्लोबिन में उपस्थित होता है। हीमोग्लोबिन में क्या उपस्थित होता है? हीमोग्लोबिन में आयरन उपस्थित होता है। हीमोग्लोबिन में आयरन उपस्थित होता है। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्रह नंबर कह रहा है कि लाल रुधिर कणिका डैश में बनती हैं। लाल रुधिर कणिका जो है वो किस में बनती हैं? तो अस्थि मज्जा में बनती हैं। लाल रुधिर कणिका जो है वो अस्थि मज्जा में बनती हैं। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि लाल रुधिर कणिका जो है वो डैश में बनती हैं, किस में बनती हैं? तो अस्थि मज्जा में बनती हैं। ऑप्शन बी जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों यह क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यह क्वेश्चन कितना बार एग्जाम में रिपीट किया हुआ क्वेश्चन है, तो आप एक एक सवाल का इंपॉर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ओके दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानव रक्त का घटक नहीं है। चार ऑप्शन दिया है, इसमें से आपको चुनकर बताना है कि कौन सा मानव रक्त का घटक नहीं है। तो डीएनए जो है वो मानव रक्त का घटक नहीं है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों मैं यह क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूं। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा मानव रक्त का घटक नहीं है। जो मानव रक्त का घटक नहीं है वो आपको चुनकर बताना है। तो डीएनए जो है वो मानव रक्त का घटक नहीं है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 19 नंबर कह रहा है कि हीमोग्लोबिन पाया जाता है। हीमोग्लोबिन जो है वो किस में पाया जाता है? तो आरबीसी में पाया जाता है। हीमोग्लोबिन जो है वो आरबीसी में पाया जाता है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 20 नंबर कह रहा है कि ट्रेडमिल टेस्ट जो है, ट्रेडमिल टेस्ट कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? ट्रेडमिल टेस्ट जो है वो कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? तो हृदय से संबंधित है, हृदय की चिकित्सा से संबंधित है। ट्रेडमिल टेस्ट जो है वो कौन सी चिकित्सा से संबंधित है? तो हृदय की चिकित्सा से संबंधित है। ऑप्शन ए जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन तो रहा नहीं, इतना क्वेश्चन मैं लेकर आया हुआ था। उम्मीद करता हूं कि सारा क्वेश्चन आपको याद हो गया होगा। दोस्तों अगर आपको सारा क्वेश्चन याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। मैं वही क्वेश्चन लेकर आया हुआ था जो आपके लिए अति आवश्यक प्रश्न है, तो आप एक एक सवाल का इम्पोर्टेंट समझिए और अच्छे से तैयारी कीजिए। दोस्तों आपसे मैं नेक्स्ट Practice Set में मिलता हूं, तब तक के लिए दोस्तों टेक केयर, अपना ध्यान रखिए और मन लगाकर पढ़ते रहिए। ओके दोस्तों, बाय।